Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. Class twelfth की थ्री डी ज्योमेट्री हिंदी माध्यम की प्रैक्टिस यहाँ पे स्टार्ट होने वाली। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का काम। यहाँ पर कहा गया है P का मान ज्ञात कीजिए ताकि रेखाएँ ये एक दूसरे पर लंब हों। तो देखिए ये क्वेश्चन <clears throat> में सबसे पहली बात क्या है कि इसमें जो रेखाएँ हैं अपने सही स्वरूप में दी नहीं दी गई हैं। जो रूल होता है रेखाओं का वो क्या होता है, x minus x one upon A one equal to y minus y one upon B one equal to z minus z one upon C one. तो यहाँ पर जो है रेखाओं को x minus x one upon A one, y one y minus y one upon B one equal to z minus z one upon C one के रूप का होना चाहिए। मगर पहली रेखा ऐसी नहीं है तो इसको हम क्या बनाएँगे, इस रूप का बनाएँगे। तो देखो फर्स्ट वाले में से क्या करो, वन माइनस एक्स है तो फर्स्ट वाली रेखा में से आप माइनस साइन कॉमन ले लीजिए, क्या बन जाएगा x minus one upon three equal to, यहाँ से सेवन कॉमन ले लीजिए तो कितना बन जाएगा वाई माइनस टू अपॉन कितना टू पी, और इधर से कितना कुछ भी नहीं, z z minus three upon कितना टू। अब देखिए अभी भी नहीं हुआ है क्योंकि अब इसको क्या करिए, x minus one upon minus three y minus two, आप इसको लिख सकते हैं टू पी बाई सेवन, क्योंकि सेवन पलट करके ऊपर आ जाएगा तो यही हो जाएगा, और seven minus z minus three upon two. अब आपके पास आ चुके हैं ये direction ratios A one B one C one, तो A one B one C one कितने आ चुके हैं, minus three two P by seven और कितना प्लस टू। <clears throat> ये तीन पेयर बन चुके हैं। अगली लाइन देखिए, अगली लाइन ये है। अब इसको फिर से अरेंज करते हैं तो यदि माइनस साइन इस वाली लाइन को अब उठा रहा हूँ मैं, है ना, <clears throat> ये देखिए ये वाली लाइन यदि मैं उठा लूँ यहाँ से, तो यदि मैं यहाँ से माइनस साइन का कॉमन ले लूँ तो सेवन एक्स माइनस सेवन यदि मैं कॉमन ले लूँ तो कितना बन जाएगा x minus seven upon three P, इधर तो ठीक है y minus five upon one, और इधर पे माइनस वन कॉमन लूँगा तो कितना बनेगा <clears throat> z minus six upon five. इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ x minus seven upon three P by seven, इसको y minus five upon one equal to z minus six minus five को इधर ले आइए, नीचे ले आइए तो माइनस फाइव हो गया। तो ये आपके सारे डायरेक्शन रेशियोज बन चुके हैं। अब आपको क्या करना है, अब आपको लगानी है लंबवत की कंडीशन। तो जानते हैं लंबवत की कंडीशन होती है A one A two plus B one B two plus C one C two equal to कितना, जीरो। तो यहाँ पे आपके पास पहले जो दिए गए हैं वो कितने हैं, थ्री टू पी टू, और दूसरे कितने हैं three P by seven one and minus five. तो चलो करते हैं <clears throat> कैसे होगा, three into three P by seven सॉरी माइनस थ्री है, ओके, ये देखिए minus three into three p by seven, वो भी minus three p by seven है, सॉरी देखिए माइनस यहाँ का भूल गए थे हम लोग, ये माइनस नीचे आ जाएगा, तो minus three into minus three p by seven plus इसका कितना है टू पी बाई सेवन है, ओके, और अपना कितना है one plus two p by seven into one, और फिर इसके बाद में इसका कितना है टू है और इसका माइनस फाइव है, तो टू इंटू माइनस फाइव कितना हो गया माइनस टेन इक्वल टू कितना जीरो। चलिए तो देखिए <clears throat> ये कितना हो जाएगा अपने पास में, अपने पास में ये हो जाएगा minus three into minus three p by seven, मतलब प्लस का नाइन पी बाई सेवन, और ये हो जाएगा देखिए two p by seven into one, तो ये प्लस का टू पी बाई सेवन ही रहेगा, और ये कितना हो जाएगा माइनस का ten equal to zero. LCM ले लीजिए, यहाँ पे कितना आ गया सेवन, नौ पी और दो पी कितना हो गया <clears throat> ग्यारह पी माइनस सेवन टेन जा सेवेंटी इक्वल टू जीरो, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो eleven p minus seventy equal to zero, eleven p equal to seventy, p equal to seventy upon eleven. देखो बेटा है क्या आंसर? ओके, तो इसको नोट कर लीजिए, आंसर अपना सेवेंटी बाई इलेवन बिल्कुल सही है। इस तरीके से इन क्वेश्चन को करना है। डन।